गुड मॉर्निंग दोस्तों मैं प्रणत वह स्वागत करता हूँ आज आपका डेली MCQ क्लास में तो चले दोस्तों बिना किस टैन को वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की डेली करंट अफेस क्लास दोस्तों मारा पहला प्रशन है 2018-19 के लिए फिकी के उपाध्यक्स के रूप में किसको जना गया है तो फिकी के नए वाइस प्रेजिडेंट किसको इलेक्ट किया गया है यह सवाल में पूछा गया है आपके सामें चार ओप्शन्स है आयाज मैमन, विकरम चंद्रा, राहुल क सवाल और उदैशंकर दोस्तों का जो करेक्ट आंसर है वो है उदैशंकर दोस्तों जो उदैशंकर है वो स्टार इंडिया के चेर में है और 21st Century Fox Asia Pacific यानि कि ये एक प्रोडक्शन कंपनी है 21st Century Fox Asia Pacific ये सिर्फ एश्या में काम करती है 21st Century जो Fox है वो वर्ल्डवाइड कंपनी है लेकिन जो इसका एश्या में पार्ट है उसको Asia Pacific बोलते हैं और इनको चुना गया है Vice President इस फिक्की जिसको हम सब जानते हैं फेडरेशन ओफ इंडियन चैंबर्स ओफ कोमर्स और इंडस्ट्री ये एक ग्रूप है इंडस्ट्रीज का ताकि वो लोग अपने इंट्रस्ट और अपने राइट्स को डिसकर्स कर सके एक साथ मिलकर तो इसलिए इस बोडी को बनाया गया था तो दूसरा प्रशन है कि संगठन ने नई भारत एडरेट 75 के लिए रन नीती जारी की है यानि की विच ओर्गनाइजेशन हैस रिलीज्ट स्ट्रेटेजी फोर न्यू इंडिया एडरेट 75 हमारे सामने चार ओप्षिंस हैं वह नीती आयोग, आर्बी आई, सुप् दीके दोस्तों हम सब जानते हैं कि नीती आयोग इंडिया की प्राइम बोड़ी है या फिस्टार बोड़ी है रिसर्च में और इसने दिसेंबर 1928 को एक रिपोर्ट लॉंच किया है जैसा कि आप देख सकते हैं पिच्चर के अंदर, फाइनेश मिनिस्टर अरून जेटली इसको लॉंच किया है जो पीछे पीपीट यह उस पर लिखा हुआ है स्ट्रेटीजी फोर न्यू इंडिया एट दरेट 75 यानिकि 75 एयर्स हो गया हमारे इंडिबेंडेंडेंस को और 2022 और 2023 में जब यह 75 एयर्स कंप्लीट होंगे उस टाइम पर हमें किस तरीके से डेवलोप प्रशने 17 दिसंबर 2018 को उपर राष्ट पती एम के विनकिया इनाइडो ने सोफ्ट पावर पर तीन दिवस से सम्मेरन का उद्गाटन कहां किया था दोस्तों हम सब जानते हैं सोफ्ट पावर एक तरेकी की इंटरनेशनल डिप्लोमेसी का एक टूल है जिसमें कल्चर या फ इनके बीच में सोफ्ट पावर एकजिस्ट करती है जिससे डिप्लोमेटिक रिलेशन्स स्ट्रों किया सकते तो इसके ऊपर एक फ्री डे कॉंफरेंस करें गई जिसको एमके वनकिया नाइडो जो कि हमारे देशन के वाइस-प्रेजिटन्ट है नोगरेट करया सवाल है कि य न्यू डेली, मुंबई और बेंगलरू दोस्तो इसका जो correct answer है वो है न्यू डेली और जो ये center है center for soft power ये पहला center है जो dedicate किया गया है Indian soft power के ओपर और इसको establish किया गया है in collaboration with Indic Academy दोस्तो हमारा जो चोथा प्रशन है इनमें से कौन सा online swast counseling app है जो UP में gram bean इलाकों में रहने वाले लोगों को swast सेवा प्रदान करने के लिए launch किया गया है यानि कि which app has been launched by the government of UP in order to provide online health constellation app और in order to provide health care to people living in UP यानि कि उत्तर प्रदेश के अंदर swast सेवा प्रदान करने के लिए किस app को launch किया गया है और चार options है वो है उमंग भीम साथी और माई गवर्मेंट दोस्तों को correct answer है वो है साथी और इसको जो है जब launch किया गया है दोस्तों इसका main point है वो है कि इसके साथ-साथ health cards भी जो है in state of उत्तर प्रदेश लांच किया गया है और इंडिया की largest online health camp माई उप्चार ने जो है दोनों चीज़े launch की है चाहे वो साथी एप हो या फिर health cards हो जोस्तों पांचों प्रश्न है कोलिज के चात्रों के साथ भैतर connectivity सुनश्चित करने के लिए किस राज्य सरकार ने सिक्सा सेतू एप को launch किया है यह जोन्य कि विच स्टेट गवर्न्मेंट है लोन्च सिक्सा सेतू एप ताकि कोलिज स्टूइंट के साथ बेटर connectivity बन सके है तो चार options है वो है पंजाब, असम, हरियाना और उत्तर प्रदेश दोस्तों इसका जो correct answer है व तो यह जो किस तरीके से help करेगी students को वो इस तरीके से help करेगी कि यह उनको information provide करेगी attendance के बारे में, fees के बारे में, online admission के बारे में और scholarships के बारे में, जिससे जो college के students है वो इन सब चीजों के बारे में एक easy medium से updated रहें, तो in case अगर हमारे जो viewers हैं, हरियाना government colleges में पढ़ते हैं तो वो जरूर इस app को यूज करें, ताकि उनको scholarships के बारे में पता लग सके, online admission के बारे में पता लग सके तो चटा सवाल है, कि 1 January 2019 से केंगरिया अबत्रियक्षकर और सीमा शुल्क यानि CBIC जिसको हम Center Board of Indirect Taxis and Customs भी बोलते हैं तो 1 January 2019 से उनके नए चेर्मेन, यानि एक नए अध्यक्ष के लूप में किसको निक्त किया गया है, हमारे सामने 4 options है, राजी मिश्रा, अनितर नायर, S. प्रमेश and प्रणब कुमार दास दोस्तों, उसको जो correct answer है, वो है प्रणब कुमार दास, और जो प्रणब कुमार दास है, वो सक्सीड करेंगे S. रमेश को, यानि कि S. रमेश जो हैं अभी तक थे, लेकिन अब प्रणब कुमार दास बनेगे, उनकी पिछर भी आप देख सकते हैं, और ये CBDT के ने चेर्मे प्रणब होंगे, दोस्तों, सात्वा प्रणब है, कि 20 दिसंबर 2018 को राश्पति शार्षन किस भारते राच्चे पर लगाया गया था, यानि कि which state has faced imposition of President rule on December 2018, दोस्तों, काफी latest convention है, तो इसका answer आप सभी को पता होना चाहिए, और वो है जमू और कश्मीर, जिसमें अभी तक पिछले 6 महीने से, गवर्णर रूल था, लेकिन जो जमू और कश्मीर का constitution है, वो ये कहता है कि after 6 months, यानि कि 6 महीने के बाद जो गवर्णर रूल लग चुका है, उसके बाद it's necessary, या फिर एक तरीके से mandatory है, कि President rule लगेगा, और President रामनाथ को विंद ने, उस Proclamation, यानि कि कि उसका अगज़ पर अब साइन कर दी है, जिससे कि वहापर President rule या फिर राश्पति शार्षन लग जाएगा, दोस्तों, आठवा question है, कि 19 दिसंबर 2018 को release हुई Changing India किताब के लिखा कोन है, तो simply question यह है, कि Changing India नाम की जो book है, उसके author कोन है, तो आपकर समय चार option है, अरुन जे जादा news में रही है, और वो इसे से रहें, क्योंकि उन्हें अपनी book Changing India को launch किया है, और जो यह book है, इसके अंदर कुछ, जो main material है, वो है उनकी speeches, जो कि 6 volumes है इस किताब के अंदर, यह compilation उनकी speeches और writings का, जो नहींने पिछले 10 साल में, जा है वो UPA government के as prime minister की दी हो, या फिर as economist, उन्होंने जो speeches दी है, वो सब इसके अंदर डाली गई है, जो सो नुवा प्रशन है, कि भारतिय कप्तान पूर्व जो रह चुके है, MS Dhoni, उनकी प्रतियमा का अनावरन किस संग्राल्य में किया गया है, यानि कि former Indian captain MS Dhoni, statue has been unveiled at which of the following museums, जो चार options है, वो है जैपूर wax museum, जैप जैपूर मेडम टोसाथ होलिवोड डेली, मैलेडी वर्ड वैक्स मूजियम मैसूर, और फौर्थ मायवपूरी वंडर वैक्स कन्यकुमारी, जैपूर में जैपूर जैपूर में और इसके लिए को एक्स्प्राइशन की जरूतनी है, simply यह है कि MS Dhoni की जो नई statue बनाए गई ह वो वैक्स से बनाए गई है, जैपूर वैक्स मूजियम जैपूर में, तो आज का जो आखरी प्रशन है, वह यह है कि निम्ले लिखित में से किसको CBI के अतरिक निदेशक नियुक्त किया गया था, हैनि कि इन में से किसको additional director of CBI चुना गया था, आपको सामें चार उप्शन से अश्वनी कुमार, अलोक वर्मा, एम नागेश्वर राउ और अनिल सीना, दोस्तों, CBI अभी काफी ज़्यादा news में है, due to conflict between one of the two of the most powerful bureaucrats, अब जो इसका correct answer हो है, एम नागेश्वर राउ, अब जो एम नागेश्वर राउ जो है, यह 1986 के IPS officer है, ओडिसा character से belong करते हैं, इ लेकिन अब इनको promotion एक तरीके से मिला है, और यह additional director चुने जाएंगे 2019, दोस्तों, इसी के साथ आज की हमारी class खतम होती है, अगर आपका कोई भी question तो please comment section में drop कीजिएगा, हमारे चैनल को like, हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा, वीडियो को like कीजिएगा, और अपने दोस् इसका फायदा मिल सके, दोस्तों thank you for watching this video